दोस्तों, इंडियन मिलिटरी इस समय दुनिया की चौथी सबसे ताकतवर सेना है, जिनके पास दुनिया में चिन के बाद सबसे ज़्यादा मिलिटरी परसनेल की संख्या भी है. तो वही दुनिया में सबसे ज़्यादा llegar की भारत के पास ही है. लेकिन अपने डिफेंस के लिए अन्य देशों से हत्यार खरीदने से ज़्यादा बहतर होता है अपनी खुद की तकनीक के दम पर हत्यारों का निर्मान करना और रशिया यूकरिन युद्ध के दोरान भारत के रशियन हत्यारों की कमी वो उनके अन्य अपग्रेड एक्विपमेंट्स की आपूर्तीम हो रहे डिलेज को देखते हुई भारत ने आगे चलकर अन्य देशों से नए हत्यार खरीदने के बज़ाए अपने ही देश की डोमे स्पोर्ट कर पाएगा और इससे भारत के संबंद भी उन देशों के साथ काफी मजबूत हो सकेंगे जो कि अन्य फ्रेंट्स पर भी भारत को अंतराष्टी मंच पर सपोर्ट करेंगे एक तरफ जहां भारत के विरोधी देशों में चीन की ताकत दिन बादिन बढ़ती जा रही है तो वहीं पाकिस्तान भी अमेरिका चीन व तुर्की के दम पर भारत की नाक में दम करने को पूरी तरह से तयार है ऐसे में भारत को अपने डिफेंस के साथ साथ आटेकिंग पावर को भी बढ़ाना लाजमी था और लखीली वर्तमान भारत सरकार ने समय रहते हुए अपनी आवशक्ताओं को पहचानत हुए सही चालें चलना शुरू कर दिया है जिसका असर इस समय विशो मंच पर भारत की बढ़ती छवी की रूप में भी देखने को मिल रहा है आज के इस वीडियो में हम जानेगी की वर्तमान समय में भारती आम्ड फोर्सेस की तीनों ही ब्रांचों इंडियन आर्मी इंडियन नेवी और इंडियन एर फोर्स की फाइर पावर कितनी हैं लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपके डिफेंस नॉलिज को चेक करने के लिए एक सवाल वर्तमान समय में भारत की चीफ आफ डिफेंस स्टाफ कौन है जनरल मनोज मुकंद नर्वनी या जनरल अनिल चोहान यदि आपको इसका जवाब मालूम है तो कमेंट में लिक कर बताएं साथी जानकरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करते हुई चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अब चलिए शुरू करते हैं एक देश की सेना कोड डिफेंस की फंडिंग अच्छी तरह मिलने के लिए जरूरी होता है कि उस देश की आर्थिक हालत मजबूत होनी चाहिए इस समद्ध में भारत की पोजिशन काफी बहतर है भारत दुनिया की टॉप फाइब अर्थ वबस्था वाले देशों में आता है जिसकी वर्तमान नॉमिनल जीडिपी करीबन साड़े तीन ट्रिलियन डॉलर के आसपास है जो की आगे और भी ज्यादा बहतर होने की उमीद है क्योंकि भारत दुनिया का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है और एक वाइबरेंट यंग पॉपिलेशन देश को आगे बढ़ाने के लिए दिन रात काम कर रही है भारत की जनसंख्या वर्तमान समय में 140 करोड से भी ज्यादा हो चुकी है भारत का डिफेंस बजट भी दुनिया के टॉप फाइब देशों में आता है इस साल के लिए भारत ने करीबन 70 बिलियन डॉलर के आसपास अपने डिफेंस पर स्पेंड करने की यूच ना बनाई है या अकड़े आगे चलकर कुछ कम या कुछ ज्यादा भी हो सकते हैं इंडियन मिलिटरी की तीनों ही ब्रांचों में टोटल एक्टिव ड्यूटी परसोनेल की संख्या साड़ी 14 लाक से भी ज्यादा है 11 से 12 लाक इंडियन मिलिटरी के पास रिजर्व परसोनेल भी मौजूद है वहीं इन से कहीं जाला पैरा मिलिटरी फोर्सेस भी इंडिया के पास मौजूद है मास डिस्ट्रक्शन की न्यूकलियर वारहेट्स की बात करें तो भारत के पास करीबन 160 न्यूकलियर वारहेट्स बताए जाते हैं हाला कि यह अकड़ा चीनिया पाकिस्तान की मुकाबले कम है लेकिन भारत के पास अपनी नुकलियर वार हैट्स को जमीन जल और हवा तीनों ही माध्यमों से दुश्मन की सीमा तक डिलेवर करने की च्छमता है इसके बात करें जमीनी ताकत की तो इस फिल्ड में मैन बैटल टेंक्स की करीबन 4,600 से ज्यादा यूनिट्स इंडियन आर्मी के पास मौजूद हैं भारत मेंली इस्तमाल करता है रशियन T-92 वाइस के अपग्रेड़िड वर्जन T-90S मैन बैटल टेंक्स को अपने खुद के अर्जुन मैन बैटल टेंक्स के मार्क 1 वेरिंट की 100 से ज्यादा यूनिट्स वाइस के मार्क 1A वेरिंट्स की भी 118 यूनिट्स के ओर्डर दिये जा चुके हैं 24 सो से ज़्यादा यूनिट्स भारत के पास हैं रशियन T-72 अजय टेंक की अजय माक 2 के भी नए वेरियंट्स बनाए चाना हैं लेकिन क्योंकि रशिया यूकरियन के साथ वार में उलज़ा हुआ है इसलिए भारत को इसके अपग्रेड के लिए इजरायल पॉलेंड वा फ्रा फाइटिंग वेहिकल्स की तो भारत के पास फिलहाल BMP-2 सरत इन्फेंट्री फाइटिंग वेहिकल्स की पचीस सो से ज़्यादा यूनिट्स मौझूद हैं जिनने समय के साथ धीरे-धीरे अपग्रेड किया जा रहा है साथी आगे चलकर भारत 1750 फ्यूचर इन्फेंट्री कॉमबेट वेहिकल्स के माध्यम से इन्हें रीप्लेस करेगा इन्फेंट्री फाइटिंग वेहिकल्स के अलावा भारत के पास फॉरेंड वाल लोकल कंपनीज के माध्यम से प्रोड्यूस किये गए करीबन 9-10,000 आर्मर्ड परसनेल केरियर्स भी मौझूद हैं जिनकी संख कॉरियन के नाइन वजर सेल्फ प्रोपेल्ड आर्डिलरीस का इस्तमाल करता है जिसकी आगे चलकर 100 यूनिट्स के ओर्डर्स और दिये जाना है जिनका निर्मान भारत में एलन टी द्वारा लोकली लाइसेंस पर प्रोड्यूस किया जाता है वहीं बात करें टाउड यानि फील्ड हविजर्स की तो इसकी करीबन 3300 यूनिट्स भारती आर्मी के पास मौजूद हैं टाउड हविजर्स में भारत अपनी लेटेस्ट धनुस हविजर्स का इस्तमाल करता है जिसकी आगे चलकर 100-400 यूनिट्स और बनाई चाना है इसके लावा इंडिया यू की द्वा फील्ड गन्स को अपग्रेट किया गया है वहीं ओर्डिनेंस इंडियन फील्ड गन भी भारत के पास 1700 से ज्यादा की संख्या में मौजूद है इसके लावा भारत डियाडियो के माध्यम से एडवांस्ट टाउड आडियरी गन सिस्टम इसे भी तैयार कर चुका है और इसक मौजूद हैं भारत मिली इस्तमाल करता है 900 से ज्यादा स्मर्च 9K58 मल्टी बेरल रॉकेट लांचर का इसके लावा 300 के करीब पिनाका मल्टी बेरल रॉकेट लांचर जिनकी संख्या आगे चलकर और भी ज्यादा बढ़ाए जाना है बीम 21 ग्राड मल्टीपल रॉकेट सिस मौजूद हैं इनमें भारत के पास दुश्मन के सेटलाइट को तबाह करने के लिए प्रत्वी डिफेंस वहिकल मार्क 2 मौजूद है जो की जमीन से 1200 किलोमीटर की उचाई पर भी किसी मूविंग टार्गेट को तबाह कर सकता है दुश्मन की बलिस्टिक मिसालों से डिफे भारत कर चुका है दुश्मन की बलिस्टिक मिसालों के अलावा भारत के पास है रश्या वा दुनिया का सबसे बहतरी लॉंग रेंज सर्फेश टू एयर मिसाल डिफेंस सिस्टम S-400 आगे चलकर भारत इसके और भी ज्यादा अपग्रेड़ेट वर्जन्स को भी रश्या से खरीद सकता है S-400 अपनी नाम के अनुसारी 400 किलोमीटर की रेंज तक के टार्गेट को डिटेक्ट एंड डिस्ट्रोई कर सकता है बलिस्टिक वाल लॉंग रेंज के अलावा मीडियम रेंज के लिए भारत के पास है बराक 8 आकाश और स्पाइडर मीडियम रेंज सर्फेश टू एर मिसाल डिफेंज सिस्टम बराक 8 70 किलोमीटर की रेंज तक टार्गेट को डिटेक्ट एंड डिस्ट्रोई कर सकता है यह S-400 को सपोर्ट करेगा आकाश के भी अलग-अलग वेरियंट्स बनाई जा चुके हैं जो की 40 किलोमीटर 70 किलोमीटर वा 80 किलोमीटर की रेंज तक टेस्ट किया जा चुका है वहीं इस्पाइडर सिस्टम 50 किलोमीटर की रेंज तक टार्गेट को तबाय करने में सक्षम है मीडियूम रेंज के लावा भारत के पास काफी सारे शौट रेंज सर्फेश टू एर मिसाल डिफेंस सिस्टम है भारत का अपना खुद का क्यू सर्फेश टू एर मिसाल सिस्टम इसे भी आकास से रिप्लेस किया जाएगा रश्यन ऐसे एट 9K33 सर्फेश टू एर मिसाल सिस्टम इसे भारत अपने खुद के क्यू आर सर्फेश टू एर मिसाल सिस्टम से रिप्लेस करेगा इसके लावा भारत के पास काफी सारे शौट र एरफोर्स की पावर की तो इंडियन एरफोर्स इस समय 2300 से ज़्यादा सभी प्रकार के मिलिटरी एरफ्राफ्ट का इस्तमाल करती है जिन में कुछ प्रमुख एरफ्राफ्ट की बात करें तो भारत के पास साड़े 500 से ज़्यादा मल्टी रोल जैट्स मौजूद हैं मल्टी मल्टी रोल जैट्स का इसकी अपग्रेड़िट वेरियंट्स भी आगे और बनाए जाना है रश्यन मेग 29 मल्टी रोल जैट फ्रेंच मिराज 2000 और सोविय समय के मेग 21 बाइसॉन डेडिकेटिट अटेक्स के लिए भारत के पास फिलाल 120 यूके मेड इस्पेस जेट जैट ज हेलिकॉप्टर्स की बात करें तो फिलाल भारत के पास करीबन 130 से ज्यादा अटेक हेलिकॉप्टर्स मौजूद हैं भारत अमेरिकन बोईंग AH-64 अपाची अटेक हेलिकॉप्टर्स का वरश्यन MI-24 अटेक हेलिकॉप्टर्स हिंदुस्तान एरोनोटेक्स लिमिटेड द्व अटेकिंग वर डिफेंसिव सिस्टम्स का भी इस्तमाल करता है। फिलाल भारत के पास इस्राइल की IAI हेराउन, IAI सर्चर, IAI हेराउन टीपी, अमेरिका के जनरल अटोमिक्स के MQ-9 रीपर जैसे सर्विलांस ड्रोन्स मौजूद हैं। भारत के DRDO द्वार मेड लक्ष टार इस्राइल वहिकास का निर्माण भी कर रहा है। इंडियन एरफोर्स के बात करें इंडियन नेवी की, तो इंडियन नेवी के पास मौजूद हैं दो बड़े एरक्राफ्ट केरियर्स जिनमें I.N.S. विक्रमादित्य और भारत का खुद का I.N.S. विक्रांत इंडियन इनिक के विशाका पतनम क्लास के स्टेल्द गाइडिड मिसाइल डिस्टोयर्स की दो यूनिट्स हैं आगे इसकी और यूनिट्स बनाए जाना हैं इसके लावा कुलकाता क्लास के स्टेल्द गाइडिड मिसाइल डिस्टोयर्स की तीन यूनिट्स मौजूद हैं देली क्ला क्लास की थीन स्टल माइडिड मिसायल gettin'جंव ओपरीट करती है शह तलवार क्लास की स्टल गाइडिड मिसायल ऑपरीट करती है वहीं तीन ब्रह्म simplement पुत्र क्लास की भी गाइडिड मिसायल stricats का इस्तुमाल करती है फुरिट किexisting की बात करें तो फिलहाल के गुपत हत्यारों में भारत के पास फिलाल 17 सब्मरीन्स मौजूद हैं जिनमें अरिहंत क्लास की दो न्यूक्लियर पावर्ड बलिश्टिक मिसाइल सब्मरीन्स भी हैं जो की हजारों किलोमीटर की रेंज तक अपनी न्यूक्लियर वार हैट्स को डिलेवर कर सकती हैं इसके पायर पावर्ड।